Hello friends, this is Sweety and welcome to learning without burden. तो आज हम करेंगे थर्ड जनवरी का आया हुआ हिंदी का एक पैसेज। पैसेज करने का मुख्य उद्देश्य है हमारा ग्रामर के क्वेश्चन करना, ठीक है, मतलब हिंदी व्याकरण। उपवास रखना केवल धार्मिक विधि विधान या धर्मकांड का अंग नहीं है। उपवास व्रत भारतीय संस्कृति में पूर्ण स्वास्थ्य के सूत्र हैं। ऋतु परिवर्तन के समय व्रत इसलिए रखे जाते हैं कि बदलते मौसम में कई किस्म की बीमारियाँ आती है। बीमारियों से रो, बीमारियों से लड़ने की रोग प्रतिरोधक शक्ति भी शक्ति तभी प्राप्त होगी जब शारीरिक और मानसिक शुद्धता होगी। इसी से जीवन शक्ति भी प्राप्त होती है। इससे बल व बुद्धि का बराबर संतुलन बना रहता है। उपवास के दौरान शरीर के पाचन संस्थान को पूर्ण रूप से विश्राम मिलता है तथा शरीर में विद्यमान पुराने खाद्य अवशेष तथा दूषित पदार्थ नष्ट होकर मल के द्वारा निकालने का निकलने का प्रयास प्रयत्न करते हैं। यहाँ निकलने होना चाहिए, तो भूख स्वतः समाप्त हो जाती है। अतः उस समय उपवास करना अनिवार्य हो जाता है। भोजन लेने से तीव्र निष्कासन क्रिया रुक जाती है। भूख न रहने पर भोजन न किया जाए तो पूर्ण रूप से शारीरिक सफाई होकर रोग का कारण जड़ से समाप्त हो जाता है। उसके पश्चात नियमित तथा उपयुक्त उचित आहार देने पर रोग के लौटने की आशंका नहीं रहती। तो आप लोग एक बार वीडियो को पॉज करिए और इसको अच्छे से रीड करिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर इसको अच्छे से रीड कर लीजिए, ठीक है। अब इसका क्वेश्चंस करेंगे। उपवास का संबंध किससे है? उपवास का संबंध किससे है? केवल धार्मिक अनुष्ठानों से, केवल स्वास्थ्य से, धार्मिक अनुष्ठानों एवं स्वास्थ्य दोनों से, रीति रिवाजों से। तो पैसेज में क्या दिया है? धार्मिक अनुष्ठानों और स्वास्थ्य दोनों से। बदलते मौसम का प्रभाव किस पर पड़ता है? बदलते मौसम का प्रभाव किस पर पड़ता है? स्वास्थ्य पर पड़ता है। क्लियर लिखा हुआ है, बदलते मौसम का प्रभाव स्वास्थ्य पर पड़ता है। शारीरिक और मानसिक शुद्धता से क्या प्राप्त होता है? शारीरिक और मानसिक शुद्धता से रोगों से लड़ने की शक्ति प्राप्त होती है। ईश्वर की प्राप्ति होती है ऐसा पैसेज में नहीं कहा गया। तीव्र भूख लगती है नहीं, विजातीय पदार्थ शरीर से निकल जाते हैं नहीं, रोगों से लड़ने की शक्ति ये भी है पैसेज में, ये भी है पैसेज में, लेकिन शारीरिक और मानसिक शुद्धता से क्या प्राप्त होता है? रोगों से लड़ने की शक्ति प्राप्त होती है, ठीक है। रोगों के लौटने की संभावना कब कम हो जाती है? रोगों के लौटने की संभावना कब कम हो जाती है? जब उपवास रखते हैं, जब मनपसंद भोजन करते हैं, जब बिना भूख के भोजन करते हैं, जब बिना भूख के भोजन ना किया जाए। अगर भूख नहीं है तो जबरदस्ती भोजन नहीं करना चाहिए। जबरदस्ती भोजन करने से ही आदमी बीमार हो जाता है।
उपवास के दौरान शरीर के पाचन संस्थान को पूर्ण विश्राम मिलता है। रेखांकित वाक्यांश से क्या तात्पर्य? मतलब विश्राम से क्या तात्पर्य? विश्राम मिल जाता है में विश्राम से क्या तात्पर्य? पाचन अंगों को पूरी तरह से आराम मिल जाता है। पाचन अंगों को थोड़ा आराम मिल जाता है। पाचन पाचन अंग निष्क्रिय हो जाते हैं। पाचन अंग अति सक्रिय हो जाते हैं। नहीं, पाचन अंगों को पूरी तरह से आराम मिल जाता है। गलत खाद्य पदार्थ ही विजातीय द्रव्य यानी विष का काम करते हैं। यहाँ गलत खाद्य पदार्थ से क्या तात्पर्य है? जो पदार्थ खाने योग्य नहीं है, जो पदार्थ शरीर को हानि पहुंचाते, जो पदार्थ खाने योग्य होते, जो पदार्थ शरीर को लाभ पहुंचाते, तो जो पदार्थ शरीर को हानि पहुंचाते उसी को कहते हैं विजातीय पदार्थ। विजातीय शब्द का विलोम शब्द क्या है? विजातीय शब्द का विलोम शब्द होता है स्वजातीय। दूषित में कौन सा प्रत्यय है? दूषित में कौन सा प्रत्यय है? तो दूषित में इत प्रत्यय है, इत। निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण का उदाहरण है? विशेषण, अजगर तो नाउन हो गया, आहार भी नहीं, विशेषण मतलब क्या हुआ? गुण, विशेषता, अमृत भी नहीं, असली। न अजगर विशेषता हुआ, न आहार विशेषता हुआ, न अमृत विशेषता हुआ। असली क्या हुआ? किसी का विशेषता हुआ। और विशेष, विशेषण किसको कहते हैं? किसी का विशेषता या गुण। तो इसका हो गया असली। अब तो पद्यांश है। तो इस तरह से आपने देखा कि एक एक इसमें क्वेश्चन में बस तीन ही क्वेश्चन है ग्रामर के। एक ये विशेषण वाला, एक प्रत्यय वाला और एक विजातीय का विलोम। बस तीन ग्रामर के क्वेश्चन है। व्याकरण के काफी कम क्वेश्चन आते हैं सीटेट में। ठीक है, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, बाय।